नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS academy पर। और आज की इस वीडियो में हम NEET आईआईटी से संबंधित टॉपिक लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम द्रव्य के तापीय गुण जो चैप्टर है उसमें से कुछ टॉपिक यहाँ पर देखने वाले हैं। उसमें हम सबसे पहले बात करेंगे अवस्था परिवर्तन की, उसके पश्चात गुप्त ऊष्मा, कैलोरीमिति का सिद्धांत और Ushmiy graph हम देखने वाले हैं। इस वीडियो के अंत में हम चर्चा करेंगे सूचक आरेख, जैसे दाब आयतन सूचक आरेख, दाब ताप सूचक आरेख। अंत में इन सभी बिंदुओं पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो ये जो वीडियो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। कंपटीशन एग्जाम की दृष्टि से यहाँ से अच्छे क्वेश्चंस निकलते हैं, इसलिए इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, कंटिन्यू देखते रहिए। विद्यार्थियों, यदि आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे की वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले बात करूंगा अवस्था परिवर्तन की, फेज चेंज की। देखिए, अवस्था परिवर्तन का मतलब क्या है कि जो पदार्थ है वो आ, हम ये जानते हैं कि तीन अवस्थाओं में पाया जाता है, ठोस, द्रव और गैस। जब कोई पदार्थ एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तित होता है, जैसे ठोस से वो द्रव में कन्वर्ट होता है, या द्रव से वो गैस में कन्वर्ट होता है, या गैस से वो ठोस में, या गैस से वो द्रव में कन्वर्ट होता है, तो जब पदार्थ अपनी एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जाता है तो उसी को हम अवस्था परिवर्तन कहते हैं, फेज चेंज कहा जाता है। क्लियर? देखिए, जो फेज चेंज है वो छह तरीके से हो सकता है। एक एक करके सभी तरीके हम आपके सामने रखने वाले हैं। देखिए क्या है, कौन-कौन से तरीके होते हैं देखेंगे आप यहां पर। पहले तो मैं बात करता हूं कि अवस्था परिवर्तन है क्या, क्योंकि जो पदार्थ है उसकी तीन भौतिक अवस्थाएं होती है, ठोस, दूसरी जो भौतिक अवस्था है वो है द्रव, और तीसरी जो भौतिक अवस्था है वो है गैस। और जब पदार्थ इनमें से किसी एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जाता है तो उसी को ही हम अवस्था परिवर्तन कहते हैं। देखिए, यह अवस्था परिवर्तन छह तरीके से होता है। एक एक करके इन सबको यहां पर देख लेते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूं गलन।
गलन में जो पदार्थ है वो ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में रूपांतरित होता है। ठोस अवस्था से कौन सी अवस्था में जाएगा? द्रव अवस्था में जाएगा। फिर हम बात करते हैं हिमन, जो कि गलन की ठीक विपरीत प्रोसेस होती है, जिसमें पदार्थ द्रव अवस्था से गैस ठोस अवस्था में वापस कन्वर्ट हो जाता है। उसके पश्चात वाष्पन, जिसमें पदार्थ द्रव अवस्था से गैस अवस्था में कन्वर्ट होता है। द्रव से कौन सी अवस्था में कन्वर्ट हो जाएगा? गैसीय अवस्था में रूपांतरित हो जाएगा। वाष्पन की ठीक अपोजिट प्रोसेस होती है संघनन, जिसमें पदार्थ गैसीय अवस्था से द्रव अवस्था में रूपांतरित हो जाता है। उसके पश्चात हम बात करते हैं ऊर्ध्वपातन, जिसमें पदार्थ ठोस अवस्था से सीधा ही, ठोस अवस्था से सीधा ही किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? गैसीय अवस्था में रूपांतरित हो जाता है। और अंतिम जो स्टेज है वो देख लीजिए कि जो पदार्थ है वो सीधा ही गैस से ठोस में रूपांतरित होता है, जिसको हम सफेद पाला कहते हैं। सफेद पाला पड़ना, जिसमें पदार्थ है वो गैसीय अवस्था से सीधा ही ठोस अवस्था में रूपांतरित हो जाता है। एक बार इन सबके एग्जाम्पल्स यहां पर देख लेते हैं कि बर्फ का जल में रूपांतरित होना गलन वाली प्रोसेस का एग्जाम्पल है। हिमन में आप देखें जल का बर्फ में, वाष्पन में जल का जलवाष्प में, संघनन में जलवाष्प का जल में, ऊर्ध्वपातन में जो कपूर की गोलियां होती, नेफ्थलीन की जो गोलियां होती है वो सीधी ठोस अवस्था से किसमें कन्वर्ट हो जाती है? गैसीय अवस्था में कन्वर्ट हो जाती है। उस प्रोसेस को हम ऊर्ध्वपातन कहते हैं। एक और प्रोसेस है जिसको हम सफेद पाला कह रहे हैं, जिसमें जो पदार्थ हैं वो गैसीय अवस्था से सीधा ठोस अवस्था में। सर्दियों के दिनों में आपने देखा होगा कि जो जलवाष्प है वो छोटे-छोटे ठोस जल के अणु बना लेते हैं, फसलों के ऊपर गिरे होते हैं, जिसको हम पाला पड़ना भी कहते हैं, सफेद पाला पड़ना कहा जाता है। तो ये कुछ प्रोसेस है जिनमें पदार्थ एक अवस्था से दूसरी अवस्था में रूपांतरित होता है। अब विद्यार्थियों में एक और प्रक्रिया आपके सामने रखता हूं, वाष्पीकरण। वाष्पीकरण में जो पदार्थ है वो द्रव अवस्था से गैस अवस्था में रूपांतरित होता है। नाम से ही स्पष्ट है कि जो पदार्थ है वो वाष्प अवस्था में कन्वर्ट होता है। बट ये जो वाष्पीकरण है वो सभी तापों पर होता है, इस चीज को मैं क्लियर करना चाह रहा हूं।
देखिए यहां पर आप ध्यान देंगे, वाष्पीकरण एक प्रक्रिया है जिसमें जो हमने वाष्पन बताया वही है, जिसमें जो पदार्थ है वो द्रव अवस्था से गैसीय अवस्था में रूपांतरित रूपांतरित होता है और ये सभी तापों पर होता है, सभी तापों पर वाष्पिक वाष्पीकरण पॉसिबल है। यदि आप दाब में परिवर्तन करके, अब यहां पर कुछ क्लियर चीजें देख लेते हैं। देखिए क्वथनांक और गलनांक। गलनांक में क्या होता है? गलनांक एक ताप होता है जो एक निश्चित दाब पर पदार्थ क्या है वो ठोस अवस्था में से द्रव अवस्था में रूपांतरित होता है। एक बार इसको फिर से सुन लीजिए, गलनांक क्या है और क्वथनांक क्या है। गलनांक और क्वथनांक ताप है जो जब पदार्थ एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जाते हैं तो उन अवस्था जिन तापों पर जाते हैं उनको हम कह रहे हैं गलनांक और क्वथनांक। यदि पदार्थ एक नियत दाब पर, नियत दाब पर कोई पदार्थ ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में कन्वर्ट होता है और जिस ताप पर होता है उसको हम कहते हैं गलनांक। और कोई पदार्थ नियत दाब पर द्रव अवस्था से गैसीय अवस्था में कन्वर्ट होता है तो उस ताप को हम कहते हैं क्वथनांक। क्लियर? तो जो गलनांक और क्वथनांक है इनके मान दाब पर भी डिपेंड करते हैं। किस पर निर्भर करेंगे? दाब पर भी निर्भर करते हैं। कुछ पदार्थों के क्वथनांक फिक्स होते हैं जबकि कुछ पदार्थों के क्वथनांक वेरी भी करते हैं, उनका कुछ अंतराल होता है। नियत क्वथनांक और गलनांक नहीं होते। इस वीडियो के अंत तक गलनांक और क्वथनांक को हम ज्यादा बेटर तरीके से समझ लेंगे। अब यहां पर मैं बात करता हूं कि जब पदार्थ एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जाता है तो हम ये जानते हैं कि पदार्थ को जब ऊष्मा दी जाती है, ऊर्जा दी जाती है, तो वो एक रूप से दूसरे रूप में, एक अवस्था से दूसरी अवस्था में कन्वर्ट हो जाता है। तो पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में भेजने के लिए पदार्थ को दी जाने वाली जो ऊष्मा है उसे हम गुप्त ऊष्मा कहते हैं। और अगला टॉपिक हमारा यही है, क्या है? गुप्त ऊष्मा। गुप्त ऊष्मा जिसे हम LATENT HEAT कहते हैं, LATENT HEAT, और इसको एल से प्रदर्शित करेंगे। किससे लिखा जाता है? एल से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। गुप्त ऊष्मा क्या चीज है?
कि जब पदार्थ एक अवस्था से दूसरी अवस्था में रूपांतरित होता है तो हमें ऊष्मा देनी पड़ती है, ऊर्जा देनी पड़ती है। वो जो ऊर्जा है वही ऊर्जा गुप्त ऊष्मा कहलाती है। चलिए, जैसे हमारे पास में ये एक बर्फ का टुकड़ा है, ये क्या है? बर्फ है, और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ है। इसको हम क्या कर रहे हैं? ऊष्मा दे रहे हैं। बाहर से की क्या दी जा रही है? ऊष्मा दी जा रही है। जब इसको हम ऊष्मा देंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि जो बर्फ है वो पिघलेगी और जल में कन्वर्ट हो जाएगी। जब ऊष्मा देंगे तो बर्फ किस में कन्वर्ट हो जाएगी? जल में कन्वर्ट हो जाएगी। और जल का जो टेम्परेचर है वो है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। कितना ताप है? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप है। क्लियर करें इसको कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाले जल में कन्वर्ट करने के लिए दी जाने वाली ऊष्मा गुप्त ऊष्मा कहलाती है। क्लियर कि नियत ताप पर किसी पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदलने के लिए दी जाने वाली ऊष्मा गुप्त ऊष्मा कहलाती है। देखिए इसका नाम गुप्त ऊष्मा क्यों पड़ा? क्योंकि हम मोस्टली ये जानते हैं कि जब किसी पदार्थ को हम ऊष्मा देते हैं, अर्थात जब बाहर से ऊर्जा दी जाती है तो पदार्थ का टेम्परेचर बढ़ जाता है, ताप में वृद्धि हो जाती है। बट यहां पर ऐसा नहीं हो रहा। यहां पर पदार्थ का टेम्परेचर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड था और बाद में भी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ही रहता है। तो यहां पर ताप नहीं बदलता, ये जो प्रोसेस होती है वो नियत ताप पर होती है। ये ऊष्मा कहां चली गई? तो Awstha privartan में खर्च हो गई है विद्यार्थियों। एक बार फिर से सुन लीजिए कि नियत ताप पर पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा गुप्त ऊष्मा कहलाती है, LATENT HEAT कहलाती है। डेफिनेशन मैं आपके सामने रख देता हूं। नियत ताप पर यह प्रोसेस कब होगी? नियत ताप पर होगी। पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में, पदार्थ को एक अवस्था से एक अवस्था से दूसरी अवस्था में रूपांतरित करने के लिए, अवस्था में बदलने के लिए, बदलने के लिए दी जाने वाली दी जाने वाली ऊष्मा गुप्त ऊष्मा कहलाती है। क्या कहलाती है? गुप्त ऊष्मा कहलाती है। LATENT HEAT इसको कहा जाता है। अब देखिए, जैसे हमारे पास में जो पदार्थ है इसका द्रव्यमान है स्मॉल एम, इसका द्रव्यमान क्या है? स्मॉल एम। और जब ये जल में कन्वर्ट हो रहा है, बर्फ लेकर चल रहे हैं, तो ये जल में कन्वर्ट होगा तो द्रव्यमान तो इसका सेम ही रहेगा, तापमान भी सेम ही रहेगा, केवल अवस्था बदलेगी। तो स्मॉल एम द्रव्यमान वाले पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदलने के लिए दी गई ऊष्मा। चलिए फॉर्मूला क्या आ जाएगा LATENT HEAT का देख लेते हैं। स्मॉल एम द्रव्यमान वाले पदार्थ को, द्रव्यमान वाले पदार्थ को एक अवस्था से, एक अवस्था से दूसरी अवस्था में, दूसरी अवस्था में बदलने के लिए दी जाने वाली ऊष्मा, बदलने के लिए दी गई ऊष्मा, दी गई ऊष्मा, उस ऊष्मा को हम Q से लिख रहे हैं जो कि M इंटू एल के बराबर लिखी जाती है। फॉर्मूला ध्यान रखें, दी गई ऊष्मा है Q, स्मॉल m है पदार्थ जो अवस्था परिवर्तित कर रहा है उसका द्रव्यमान, L गुप्त ऊष्मा कहलाती है, LATENT HEAT कहलाती है। तो यहां से देखिए तो जो गुप्त ऊष्मा है इसका सूत्र क्या निकल कर बाहर आता है, L बराबर Q बट्टे में M। ये हमारे पास में एक सूत्र आ चुका है, फॉर्मूला आ चुका है गुप्त ऊष्मा का। तो जब स्मॉल एम द्रव्यमान वाला पदार्थ एक अवस्था से दूसरी अवस्था में कन्वर्ट होता है तो Q बराबर m इंटू एल से हम इसकी ऊष्मा को पुट कर सकते हैं। देखिए LATENT HEAT की डेफिनेशन इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगी कि प्रति एकांक द्रव्यमान को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में दी जाने वाली ऊष्मा गुप्त ऊष्मा कहलाती है। अब देखिए यहां से एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बाहर निकलता है कि हम ये जानते हैं कि ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसका मात्रक जूल या कैलोरी होता है। गुप्त ऊष्मा नाम से ऐसे लगता है ये भी कोई ऊष्मा या ऊर्जा है, बट ऐसा नहीं है। क्लियर? गुप्त ऊष्मा का मात्रक और विमा कंपटीशन एग्जाम में पूछी जाती है, बहुत बार पूछी भी जा चुकी, इसको क्लियर करें।
एल का मात्रक, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग इसका मात्रक बता दीजिए। एल का मात्रक क्या हो जाएगा? जो Q बाई एम का मात्रक है। तो Q का जो मात्रक है वो तो है जूल और M का मात्रक है वो है किलोग्राम। तो जूल प्रति किलोग्राम इसका मात्रक होता है, या इसको यदि हम कैलोरी में लें तो ये आ जाएगा ग्राम में। तो कैलोरी प्रति ग्राम भी इसका मात्रक होता है। वीमा देख लीजिए, वीमा देखिए, वीमा इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग इसकी वीमा क्या आ जाएगी? एम जीरो, क्योंकि एम से एम तो कट जाएगा, एम जीरो आ जाएगा, L two T minus two इसकी वीमा आ जाएगी। तो यहां तक स्पष्ट हो जाना चाहिए। अब मैं यहां पर बात करता हूं गुप्त ऊष्मा के प्रकार। तो विद्यार्थियों, गुप्त ऊष्मा दो प्रकार की होती है, गलन की गुप्त ऊष्मा तथा वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। चलिए एक एक करके दोनों को ही देख लेते हैं। यहां पर सबसे पहले मैं ले लेता हूं गलन की गुप्त ऊष्मा। सबसे पहले हम क्या ले रहे हैं? गलन की गुप्त ऊष्मा, गलन की गुप्त ऊष्मा, इसको हम एल एफ से पुट करते हैं। किससे लिखते हैं? L F. इसका मतलब समझें आप, गलन की गुप्त ऊष्मा क्या है कि जब पदार्थ ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में कन्वर्ट होता है तब जो गुप्त ऊष्मा होती है उसको हम गलन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं, एल एफ से प्रदर्शित करते हैं। पदार्थ कौन सी अवस्था से कौन सी अवस्था में जाएगा? ठोस से द्रव अवस्था में जाएगा। तो ठोस से द्रव अवस्था में भेजने के लिए प्रति एकांक द्रव्यमान को दी जाने वाली जो ऊष्मा है उसको हम गलन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। और बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा क्या है? बर्फ के लिए एल एफ ये होता है 80 कैलोरी, 80 कैलोरी प्रति ग्राम, क्योंकि इसका जो मात्रक है वो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग देख लीजिए, कैलोरी प्रति ग्राम ही होगा। तो ये क्या है, बर्फ से जब जल में कन्वर्ट होती है तो एक ग्राम को रूपांतरित करने के लिए हमें 80 कैलोरी ऊर्जा खर्च करनी पड़ेगी। ओके, फिर मैं बात करता हूं यहां पर सेकेंड पार्ट हमारे पास में है वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। वाष्पन की गुप्त ऊष्मा, इसमें जो पदार्थ है वो द्रव अवस्था से, द्रव अवस्था से गैसीय अवस्था में जाएगा। कौन सी अवस्था से कौन सी अवस्था प्राप्त कर रहा है? द्रव से गैस। और तब जो ऊष्मा की जरूरत पड़ती है प्रति एकांक द्रव्यमान के लिए, उसको हम वाष्पन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं, एल वी से पुट करते हैं। और जल के लिए जो इसका मान है एल वी का, ये 536 कैलोरी प्रति ग्राम होता है। 536 कैलोरी प्रति ग्राम इसकी वैल्यू होती है। अब विद्यार्थियों हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे कैलोरीमिति के सिद्धांत की। काफी महत्वपूर्ण बिंदु हम पढ़ने जा रहे हैं, ध्यान देंगे। एक बार मैं इन सबको यहां से हटा देता हूं, फिर हम कैलोरीमिति के सिद्धांत की यहां पर चर्चा करेंगे। देखिए क्या है कैलोरीमिति का सिद्धांत। अब हम बात करेंगे यहां पर कैलोरीमिति के सिद्धांत के बारे में। देखिए ये जो कैलोरीमिति का सिद्धांत है, कैलोरीमिति का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है ऊष्मा का मापन। और कैलोरीमिति का सिद्धांत क्या है वो समझ लीजिए कि दो भिन्न ताप वाली वस्तुएं हैं या दो भिन्न ताप वाले द्रव्य हैं, और जब दोनों को हम मिला दें, आपस में मिला दें, तो जो मिश्रण बनता है उसका ताप क्या होगा। हम ये जानते हैं कि जो ऊष्मा है वो उच्च ताप से निम्न ताप की ओर प्रवाहित होती है, तो उच्च ताप वाली वस्तु ठंडी हो जाएगी और निम्न ताप वाली वस्तु गर्म हो जाएगी, और जो मिश्रण है उसका तापमान दोनों वस्तुओं के तापों का, दोनों वस्तुओं के ताप के मध्य में होगा। अब वो कहाँ होगा, कितना होगा, वो अब यहां पर हम देख लेते हैं। तो देखिए ये समझ लीजिए कि एक वस्तु द्वारा क्या होती है, ऊष्मा का उत्सर्जन होता है, तो दूसरी वस्तु ऊष्मा ग्रहण करेगी और दोनों का ताप सेम हो जाएगा। कैलोरीमिति का सिद्धांत, जिसका शाब्दिक अर्थ क्या है, कैलोरीमिति का अर्थ, सबसे पहले तो मैं इस वर्ड का मीनिंग आपके सामने रख देता हूं। इसका मतलब होता है ऊष्मा का मापन का अर्थ, इसका अर्थ क्या है, ऊष्मा का मापन, ऊष्मा का मापन। ठीक है। अब सिद्धांत क्या है, सिद्धांत देख लीजिए, क्या है सिद्धांत कि ऊष्मा है वो उच्च ताप से निम्न ताप की ओर प्रवाहित होती है और जो जब दो भिन्न तापों वाली वस्तुओं को एक साथ मिला दिया जाए तब एक नई वस्तु बनेगी जिसका ताप दोनों के मध्य में होगा। चलिए इसको एक डायग्राम के जरिए मैं आपको समझाता हूं। ये हमारे पास में एक वस्तु है, है जिसका उच्च ताप, इसका ताप क्या है? उच्च ताप है, ठीक है। और दूसरी जो वस्तु है या जो द्रव्य है, पदार्थ है, इसका तापमान है निम्न, निम्न ताप है। और दोनों को यदि हम मिला दें, दोनों को हम क्या कर दें, इसको भी इसी में डाल दें, इसको भी इसमें डाल दें, इसका टेम्परेचर है थीटा वन, इसका टेम्परेचर है थीटा टू। अब जब दोनों को हमने इसमें डाल दिया तो हमारे को मिल गया है मिश्रण। क्या मिल चुका है? ये एक मिश्रण प्राप्त हो गया है। क्या है? मिश्रण। और इस मिश्रण का जो टेम्परेचर होता है उसको मैंने लिख दिया टी मिक्सर से, सॉरी थीटा मिक्सर से। किससे पुट कर दिया है? थीटा मिक्सर से। अब हम आपको बता दें कि थीटा वन यहां पर बड़ा है, थीटा मिक्सर उससे छोटा है और थीटा टू यहां पर सबसे छोटा होगा। क्लियर? एक चीज और भी समझें कि ये है वो पदार्थ जब इसमें मिलाया जाएगा तो उष्मा उत्सर्जित करेगा। उष्मा क्या करेगा? बाहर निकालेगा, उष्मा उत्सर्जित करेगा। और ये वाला जो निम्न ताप वाला पदार्थ है ये उष्मा ग्रहण करेगा, उष्मा को अवशोषित करेगा। ये उष्मा को अवशोषित करता है जबकि ये उष्मा को उत्सर्जित करता है। और एक पदार्थ के द्वारा उत्सर्जित उष्मा दूसरे पदार्थ के द्वारा ग्रहण की गई उष्मा के बराबर होता है। तो दी गई उष्मा और ली गई उष्मा दोनों बराबर होती है। तो इस प्रोसेस में कैलोरीमिति के सिद्धांत में एक पदार्थ के द्वारा दी गई उष्मा, दी गई उष्मा बराबर होती है ली गई उष्मा के। दी गई उष्मा किसके इक्वल होगी? ली गई उष्मा के। एक पदार्थ के द्वारा उष्मा दी जा रही है तो दूसरे पदार्थ के द्वारा उष्मा ली जा रही है, तो दोनों बराबर होगी। क्लियर? स्पष्ट हो जाना चाहिए। तो ये जो कैलोरीमिति का सिद्धांत है वो ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है। किस पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण नियम पर आधारित। ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है।
मुझे उम्मीद है आपको कैलोरीमिति सिद्धांत का जो बेसिक है वो आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं यहाँ पर कुछ कंडीशन आपके सामने रखूंगा और उनसे हम बेटर तरीके से समझेंगे कि हम दो पदार्थों को आपस में मिला रहे हैं जब उनका सिर्फ और सिर्फ ताप बदलता हो, अवस्था अपरिवर्तित रहती हो। देखिए, हो सकता है कि दोनों की अवस्थाएं भिन्न हो, हो सकता है दोनों की अवस्थाएं सेम हो। जैसे मान लीजिए कि ये हमारे पास में जल है 10 डिग्री सेंटीग्रेड का, ये हमारे पास में, ये इसका उच्च ले लेता हूं मैं, ये जल है 70 डिग्री सेंटीग्रेड का, ये जल है 10 डिग्री सेंटीग्रेड का। दोनों का द्रव्यमान अलग अलग है। दोनों को यदि हम मिला दें, क्योंकि हालांकि दोनों की अवस्था सेम है, दोनों ही जल है, मिला देंगे तो जो मिश्रण होगा जल का उसका तापमान हम ज्ञात कर सकते हैं। इसके अलावा ये भी हो सकता है कि ये जल हो, जैसे मान लो 20 डिग्री सेंटीग्रेड का जल हो और ये बर्फ हो, ये 0 डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ हो, दोनों को आपस में मिला देंगे तो एक पदार्थ की अवस्था में भी चेंज होगा, साथ में इनका टेम्परेचर भी बदलेगा। तो दोनों स्थितियां मैं आपके सामने रखने वाला हूं और इन पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चन कंपटीशन एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, तो इसको आप अच्छे से समझ लेंगे, ध्यान से समझ लेंगे। देखिए, पहली स्थिति क्या है? दो वस्तुओं का मिलना, दो पदार्थों का मिलना, मिलना जब केवल ताप परिवर्तित हो, ताप परिवर्तित हो। हमारे पास में दो पदार्थ हैं, उन दोनों को आपस में मिला रहे हैं और मिला देने से टेम्परेचर बदल रहा है। और यहां पर हम ये भी लेकर चल सकते हैं कि दोनों समान अवस्था में हैं, दोनों की अवस्था क्या है? सेम। तब देखिए, कैलोरीमिति के सिद्धांत को ही हम यहां पर अप्लाई करने वाले हैं। जैसे ये हमारे पास में एक पदार्थ है, ये हमारे पास में दूसरा पदार्थ है, इसका द्रव्यमान है m1, इसका द्रव्यमान है m2, इसका ताप है थीटा वन, इसका ताप है थीटा टू, इसकी विशिष्ट ऊष्मा है C1 और इसकी विशिष्ट ऊष्मा है C2। क्लियर? अब इन दोनों पदार्थों को, ये हमारे पास में दो पदार्थ हैं और इन दोनों पदार्थों को हम मिला दें, दोनों पदार्थों को क्या कर दें, मिला दें, तो हमें क्या मिल रहा है? एक मिश्रण प्राप्त हो रहा है। क्या मिल रहा है? मिश्रण। और इस मिश्रण का जो टेम्परेचर है वो है टी मिक्सर। मिश्रण का जो ताप है वो क्या है? टी मिक्सर या थीटा मिक्सर इसको हम कह रहे हैं, तो थीटा मिक्सर इसका तापमान है। क्लियर? यहां तक स्पष्ट हो जाना चाहिए। केवल और केवल यहां पर क्या बदल रही है? टेम्परेचर में बदलाव आ रहा है। तो देखिए, उष्मा कैलोरीमिति का सिद्धांत क्या कहता है?
कि दी गई ऊष्मा, दी गई ऊष्मा बराबर होगी ली गई ऊष्मा के। दी गई ऊष्मा और ली गई ऊष्मा दोनों क्या होगी? बराबर। दी गई ऊष्मा बराबर है ली गई ऊष्मा के। अब देखिए मैं आपको फॉर्मूला याद दिलाता हूं। C बराबर होता है एक बट्टा एम डेल्टा क्यू बट्टे में डेल्टा थीटा, यही होता है। तो डेल्टा क्यू बराबर हम क्या लिख सकते हैं? एम सी डेल्टा थीटा। और यहां पर इसका टेम्परेचर है वो थीटा वन से थीटा मिक्सर, तो इसका तो हो रहा है कम। ये जैसे हम यहां पर कंसीडर कर लें थीटा वन बड़ा है थीटा टू छोटा है, दोनों में से एक को बड़ा लेना पड़ेगा एक को छोटा लेना पड़ेगा। तो इसके द्वारा ऊष्मा उत्सर्जित की जाएगी, टेम्परेचर थीटा वन से थीटा मिक्सर हो जाएगा। इसके द्वारा ऊष्मा ग्रहण की जाएगी, टेम्परेचर थीटा टू से थीटा मिक्सर होगा, इसमें थीटा वन से थीटा मिक्सर डिक्रीज होगा, यहां पर टेम्परेचर थीटा टू से थीटा मिक्सर इंक्रीज होगा। क्लियर हो गया। तो इसके द्वारा दी गई ऊष्मा, तो ऊष्मा कितनी दी जाएगी? द्रव्यमान है एम वन, विशिष्ट ऊष्मा सी वन, और ताप में कितना परिवर्तन हुआ? थीटा वन से थीटा मिक्सर ताप हो गया है बराबर। इसके द्वारा ली गई ऊष्मा, तो द्रव्यमान है एम टू, विशिष्ट ऊष्मा सी टू, और टेम्परेचर हो गया है थीटा मिक्सर, और कहां से हुआ है? थीटा टू से हुआ है। यह आ गया हमारे पास में फॉर्मूला थीटा मिक्सर। यहां से जब हम कैलकुलेट करते हैं तो थीटा मिक्सर निकलकर बाहर आ जाएगा, थीटा मिक्सर का फॉर्मूला हमें प्राप्त हो जाएगा। देखिए क्या मिलने वाला है, theta mixer equal to, calculate कर लीजिए। यहां से मैं सीधा आपके सामने रख देता हूं, आप इसको कैलकुलेट करेंगे, जब इससे गुणा करेंगे तो ये माइनस में होगा, बराबर के उस तरफ जाएंगे तो प्लस में हो जाएगा। इसी प्रकार से M one C one theta one, M one C one theta one इधर पढ़ाइए और ये इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, M two C two theta two upon M one C one plus M two C two. ये है थीटा मिक्सर। ये क्या है? Theta mixer. यहां पर हम दो पदार्थों को मिला रहे हैं, तीन को भी मिला सकते हैं, सीधा फॉर्मूला यही होने वाला है। तीन को मिलाएं तो तीन के लिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा? थीटा मिक्सर बराबर M one C one theta one plus M two C two theta two plus M three C three theta three upon M one C one plus M two C two plus M three C three. ये आ गया हमारे पास में थीटा मिक्सर। क्या प्राप्त हो गया है? थीटा मिक्सर प्राप्त हो गया है। क्लियर।
अब देखिए विद्यार्थियों, मैं दो पदार्थों को आपस में मिला रहा हूं, लेकिन ताप के साथ में उनकी अवस्था में भी परिवर्तन होगा। ताप भी बदलेगा, साथ में उनकी अवस्था भी बदलेगी। तो देखिए क्या हो जाता है। चलिए मैं एक बेटर तरीके से समझने के लिए एक ब्लॉक डायग्राम से आपको समझाने वाला हूं। दूसरी जो कंडीशन है वो क्या है, दो पदार्थों का मिलना। दो पदार्थों का मिलना जब जब क्या हो, ताप व अवस्था दोनों बदलें, ताप व अवस्था दोनों परिवर्तित हो, दोनों वेरिएबल है यहां पर, ठीक है। तो यहां पर इसे समझ लीजिए कि हमारे पास में ये कोई पदार्थ है, इसका द्रव्यमान है m1 और इस पदार्थ को हम मिला रहे हैं एक अन्य पदार्थ में, इसका द्रव्यमान है m2, इसकी विशिष्ट ऊष्मा है C1 और टेम्परेचर है थीटा वन, इसकी विशिष्ट ऊष्मा C2 और टेम्परेचर है थीटा टू। जैसे मैं इसकी अवस्था अलग ले लेता हूं, इसकी अवस्था अलग ले लेता हूं, और मैं यहां पर कंसीडर कर लेता हूं कि ये ठोस अवस्था में है और ये द्रव अवस्था में है। हो सकता है ये बर्फ हो और हो सकता है ये जल हो, जल और बर्फ भी ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अब इन दोनों को आपस में मिक्स करेंगे, इसको भी और इसको भी। जब दोनों को हम मिक्स करते हैं तो हमें नया पदार्थ यहां पर मिल जाता है। जो नया पदार्थ है इसका टेम्परेचर है थीटा मिक्सर। टेम्परेचर कितना है, थीटा मिक्सर। यहां तक क्लियर हो जाना चाहिए। इसका टेम्परेचर क्या है, थीटा मिक्सर। तो देखिए विद्यार्थियों, ये ठोस है और ये जो ठोस पदार्थ है, हम ये कंसीडर कर लें कि जब दोनों को आपस में मिला रहे हैं तो मिलाने के पश्चात दोनों की जो अवस्था है वो द्रव अवस्था हो जाती है। तो ये क्या होगा, ठोस है, पहले किस में कन्वर्ट होगा, द्रव में कन्वर्ट होगा, और द्रव के बाद में ये थीटा मिक्सर टेम्परेचर प्राप्त कर लेगा। और थीटा उनका हम गलनांक कंसीडर कर लेते हैं। थीटा हम क्या कंसीडर कर लेते हैं, इनका गलनांक कंसीडर कर लेते हैं। चलिए यहां पर ध्यान दें, पहले ये जो ठोस है एक्चुअल में किसमें कन्वर्ट होगा, ये जो ठोस है देखो इसको आप अच्छे से समझें, एम वन और इसकी जो विशिष्ट ऊष्मा है वो है सी वन, टेम्परेचर आ जाएगा इसका थीटा। अब ये है ठोस अवस्था में, तो यहां पर हमें इतनी ऊष्मा देनी पड़ेगी क्यू वन। कितनी ऊष्मा देनी पड़ेगी? Q one. फिर इसके पश्चात अवस्था में देखो कितनी ऊष्मा देनी पड़ी है वो भी समझ लीजिए। दी गई ऊष्मा, तो ये ऊष्मा लेगा, सॉरी ऊष्मा उत्सर्जित करेगा क्योंकि इसका टेम्परेचर कम। ये थीटा वन तो क्या है बड़ा, और थीटा टू क्या है। चलिए यहां पर जैसे हम बर्फ और जल लें तो थीटा वन थीटा टू तो हो जाएगा बड़ा, थीटा वन हो जाएगा कम, तो ये ऊष्मा लेगा, तो ये ली गई ऊष्मा है, ये क्यू वन क्या है, ली गई ऊष्मा। फिर क्या करेगा, ये थीटा इसका गलनांक है, थीटा इसका क्या है, गलनांक है। फिर ये क्या करेगा, गुप्त ऊष्मा ग्रहण करेगा। यहां से ये क्या ग्रहण करने वाला है, गुप्त ऊष्मा ग्रहण करने वाला है। यहां से द्रव्यमान एम वन ही रहेगा और गुप्त ऊष्मा ग्रहण करेगा यहां पर Q2। ये Q2 क्या है, गुप्त ऊष्मा है। Q2 गुप्त ऊष्मा ग्रहण करके इसका टेम्परेचर थीटा ही रहेगा। टेम्परेचर क्या रहेगा, थीटा। लेकिन अब ये कौन सी अवस्था में आ गया, द्रव अवस्था में आ गया। फिर ये क्या होगा, यहां से आप ध्यान दें, ये देखो यहां से इस अवस्था में कन्वर्ट होगा तब जाकर ये मिलने वाला है। द्रव्यमान तो एम वन रहेगा। अब इसका टेम्परेचर हो गया है थीटा मिक्सर, इसका टेम्परेचर क्या हो गया है, थीटा मिक्सर, और इसको इसमें मिला देंगे तो इसका भी टेम्परेचर क्या हो गया है, थीटा मिक्सर। ये द्रव में ही रहेगा। अब यहां तक ये प्रोसेस आपको यदि समझ में आ जाती है तो ये वाली कंडीशन भी आपको समझ में आ जाएगी। क्लियर? अब मैं थोड़ा सा जैसे आपको ये समझना है कौन सा पदार्थ कौन सी अवस्था में कन्वर्ट हो रहा है, कितनी ऊर्जा हम उसको दे रहे हैं। देखो अवस्था जब चेंज नहीं हो रही और एक ताप से ये दूसरे ताप तक कन्वर्ट हो रहा है तो एम सी डेल्टा थीटा के रूप में ऊष्मा मिलेगी, और जब अवस्था चेंज होगी तो एम इंटू एल के रूप में उसे हमें ऊष्मा देनी पड़ रही है। ये आपको ध्यान में रखना है। क्लियर? चलिए मैं जल का यहां पर एग्जाम्पल ले लेता हूं। बर्फ को हम किस में मिला दें, ये हमारे पास में है बर्फ, ये क्या है, बर्फ है। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ है जिसका द्रव्यमान है एम आई। द्रव्यमान कितना है, एम आई। इसकी विशिष्ट ऊष्मा है सी आई। अब क्या होता है, ये यहां से विशिष्ट उस सॉरी गुप्त ऊष्मा के बराबर ऊष्मा ग्रहण करता है और बर्फ है वो किस में कन्वर्ट हो जाती है, द्रव्यमान तो इसका एम आई के बराबर ही है। अब इसका टेम्परेचर चेंज हो गया, टेम्परेचर भी सेम है, केवल अवस्था बदल गई है। केवल अवस्था क्या हो गई है, ये बर्फ से जल में कन्वर्ट हो गया है। क्लियर। अब यहां पर हमारे पास में क्या है, ये हमारे पास में एम डब्ल्यू जल है जिसकी विशिष्ट ऊष्मा सी डब्ल्यू और टेम्परेचर है थीटा डब्ल्यू। जब इसको और इसको आपस में मिला रहे हैं तो हमें ये वाली स्टेज प्राप्त हो रही है, ये जिसका तापमान है थीटा मिक्सर। इसका तापमान क्या है, थीटा मिक्सर। तो ये तो इसको तो हमें ऊष्मा देनी पड़ेगी Q1, इसको यहां से फिर से ऊष्मा देनी पड़ेगी Q2, और फिर यहां से ये ऊष्मा उत्सर्जित करेगा Q3। तो यहां पर ध्यान देना, दी गई ऊष्मा, दी गई ऊष्मा ये बराबर होगी ली गई ऊष्मा के, ली गई ऊष्मा के। तो दी तो कितनी है, M W C W theta W minus theta mixer, ये बराबर होगी ली गई ऊष्मा। तो कितनी ली गई है, पहले ली गई है बर्फ से जल में कन्वर्ट होने के लिए M I L L F, फिर प्लस में कितनी ली गई है M I C I theta mixer minus zero, क्योंकि ये तो जीरो ही है टेम्परेचर। तो यहां पर मुझे थीटा मिक्सर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो इसको मैं बराबर के उस तरफ ले जाता हूं, क्या आ जाएगा M I C I plus M W C W, और ये थीटा मिक्सर हमें कॉमन मिल चुका है। यहां से बराबर में क्या मिल गया है, इसको तो हम उधर ले गए, ये मिल गया है M W C W theta W minus में एम I L F. तो ये आ गया है थीटा मिक्सर बराबर M W C W theta W minus में M I L F upon M I C I plus M W C W. ये क्लियर हो जाना चाहिए, स्पष्ट हो जाना चाहिए, क्लियर हो जाना चाहिए, स्पष्ट हो जाना चाहिए।
यहाँ से हम इसको इधर ले आए, इसको उधर ले गए, तो जो भी प्लस माइनस की चीज़ें हैं वो आपको ध्यान में यहाँ पर रखनी है। तो देखो यहाँ पर हमने जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ को जल के अंदर मिलाया है, तब ये फॉर्मूला हमारे को मिलता है। आपको ये फॉर्मूले याद रखने से बेटर है कि आपको इस तरीके से ध्यान रखना है कि अंतिम जो तापमान है वो आपको थीटा मिक्सर लेकर चलना है, और पहले हमने कौन सी ऊर्जा दी, कौन सी दी और कहाँ से ली, दोनों को बराबर पुट कर देना है। क्लियर? स्पष्ट हो जानी चाहिए। यही है कैलोरीमिति का सिद्धांत। क्लियर? अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। यहां पर मैं बात करूंगा उष्मीय ग्राफ के बारे में। चलिए एक बार इन सबको मैं यहां से हटा देता हूं। बात करेंगे उष्मीय ग्राफ, दाब आयतन सूचक आरेख के बारे में भी। अब हमारा जो टॉपिक है वो है उष्मीय ग्राफ, कि हम एक पदार्थ ले रहे हैं और उस पदार्थ को नियत दर से ऊष्मा दे रहे हैं, तो उसकी अवस्था में समय के साथ में किस तरीके से बदलाव आता है, ताप में समय के साथ में किस तरीके से परिवर्तन आता है, एक ग्राफ के जरिए हम समझेंगे। तो विद्यार्थी उष्मीय ग्राफ एक्चुअल में है क्या? जब हम किसी पदार्थ को ऊष्मा देते हैं, नियत दर से ऊष्मा देते हैं, तो ताप तथा समय के मध्य खींचा गया ग्राफ उष्मीय ग्राफ कहलाता है। देखिए उष्मीय ग्राफ आप ताप और ऊष्मा के मध्य भी खींच सकते हैं, सिमिलर टाइप का ग्राफ प्राप्त होता है। चलिए ग्राफ कैसा मिलेगा फिर उससे हम अच्छे से समझ लेते हैं। हमारे पास में एक ठोस पदार्थ है, ग्राफ के जरिए समझते हैं। यहां पर ध्यान दें, जो ग्राफ हम लेकर चल रहे हैं, एक तरफ हम लेकर चल रहे हैं ताप, दूसरी तरफ हम लेकर चल रहे हैं समय। ताप और समय के बीच में ग्राफ खींचेंगे। पहले हमारे पास में है पदार्थ ठोस और हम नियत दर से ऊष्मा दे रहे हैं, और समय जब तक T1 रहता है तब तक पदार्थ ठोस अवस्था में ही रहता है, लेकिन इसका टेम्परेचर इंक्रीज होता जाता है। और जो तापमान है जब वो थीटा वन हो जाता है, इस टेम्परेचर को हम कहते हैं गलनांक। इसे क्या कहा जाता है? गलनांक कहा जाता है। गलनांक पर क्या होगा समझें आप। पदार्थ हमारे पास में ठोस अवस्था में, उसे लगातार ऊष्मा दी जा रही है, तो उसका टेम्परेचर समय के साथ में क्या होगा? इंक्रीज होगा। थीटा वन टेम्परेचर हो गया। एक स्थिति ऐसी आएगी कि उसके पश्चात उसका टेम्परेचर थीटा वन ही रहता है, टेम्परेचर चेंज नहीं होता, लेकिन उसकी अवस्था ठोस से द्रव में कन्वर्ट हो जाती है। उसके पश्चात अवस्था कौन सी आ जाएगी? ये द्रव अवस्था आ गई है। ये कौन सी अवस्था है? द्रव अवस्था। और T1 से T2 समय तक जो टेम्परेचर है वो नियत रहता है, और इस स्थिति के अंदर जो पदार्थ है वो ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में कन्वर्ट होता है, तो इसको हम कहते हैं गलन। और जिस टेम्परेचर पर ऐसा होता है उसको हम कहते हैं गलनांक कहते हैं। क्लियर? फिर देखिए, यदि ऊष्मा तो लगातार दी जा रही है कि एक निश्चित समय के पश्चात क्या होगा, जो पदार्थ है वो द्रव में कन्वर्ट हो गया, फिर जैसे जैसे ऊष्मा दे मिलती जाएगी पदार्थ का टेम्परेचर फिर से इंक्रीज होगा और बढ़ता बढ़ता अधिकतम होकर फिर से जो टेम्परेचर है वो नियत हो जाता है। और उस स्थिति में जो पदार्थ है वो द्रव अवस्था से गैसीय अवस्था में कन्वर्ट होता है। कौन सी अवस्था से कौन सी अवस्था में चला गया है? गैसीय अवस्था में। और जिस ताप के ऊपर पदार्थ द्रव अवस्था से गैसीय अवस्था में जाता है उसको हम कहते हैं क्वथनांक। उसे हम क्या कहते हैं? क्वथनांक कहते हैं, क्वथनांक कहा जाता है। तो इधर तो इस तरीके का ग्राफ हमें मिलने वाला है। और यदि हम गैस का तापमान फिर से बढ़ाएं, मतलब ऊष्मा देते जाएं, तो इसका तापमान बढ़ता चला जाएगा। एक बार ग्राफ को फिर से समझें। Ushmiy graph क्या है? नियत दर से हम किसी पदार्थ को ऊष्मा दे रहे हैं, तब ताप और समय के मध्य खींचा गया ग्राफ, ताप और ऊष्मा के मध्य खींचा गया ग्राफ Ushmiy graph कहलाता है। इसमें क्या होता है, प्रारंभ में ऊष्मा मिल रही है पदार्थ को लगातार, नियत दर से ऊष्मा प्राप्त हो रही है, तो उसका समय के साथ में टेम्परेचर इंक्रीज होगा और एक निश्चित ताप के ऊपर पदार्थ क्या होगा, द्रव अवस्था में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर द्रव अवस्था में बदलने के पश्चात फिर से उसका टेम्परेचर इंक्रीज होगा और फिर क्या होगा, वापस गैसीय अवस्था में कन्वर्ट हो जाएगा। निश्चित टेम्परेचर के ऊपर द्रव से गैस में कन्वर्ट होगा, उसको हम गलनांक सॉरी क्वथनांक कहते हैं। तो जैसे मान लीजिए बर्फ थी और बर्फ का जो टेम्परेचर है वो माइनस में पचास डिग्री, तो यहाँ से टेम्परेचर इंक्रीज होता हुआ जीरो होगा। फिर ये बर्फ से किस में कन्वर्ट हो गया, जल में, कितने डिग्री पर हुआ, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर। फिर जल का टेम्परेचर यहां से बढ़ता हुआ कितना हो जाएगा, 100 डिग्री सेंटीग्रेड। 100 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर क्या होगा, द्रव गैस में कन्वर्ट हो जाएगी, फिर गैस का टेम्परेचर फिर बढ़ा सकते हैं। क्लियर? तो ये ग्राफ है, Ushmiy graph कहलाता है और मुझे उम्मीद है आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूं, यहां पर लेता हूं मैं दाब आयतन सूचक आरेख। दाब आयतन, दाब आयतन सूचक आरेख। दाब और आयतन के मध्य हम ग्राफ यहां पर खींचने वाले हैं। देखिए हमें किस प्रकार का ग्राफ प्राप्त होने वाला है। दाब और आयतन के मध्य एक तरफ मैं ले रहा हूं यहां पर दाब और दूसरी तरफ हम लेकर चलेंगे आयतन। एक तरफ हमने क्या लिया है, दाब, दूसरी तरफ हमने क्या ले लिया है, आयतन। तो देखिए हम यहां पर क्या करेंगे, प्रेशर को इंक्रीज करेंगे। जो पदार्थ है हो सकता है वो गैसीय अवस्था में हो, गैसीय अवस्था में उसका प्रेशर इंक्रीज करेंगे तो वो द्रव अवस्था में कन्वर्ट हो जाएगा, द्रव अवस्था में उसका प्रेशर इंक्रीज करेंगे तो वो ठोस अवस्था में कन्वर्ट हो जाएगा। मैं यहां पर गैस अवस्था में लेकर चल रहा हूं। तो देखिए जो पदार्थ है जैसे कि जब प्रेशर बहुत कम होता है तो आयतन बहुत ज्यादा होता है। आयतन क्या होता है, काफी ज्यादा। मैं इसको नाम देता हूं के। क्या नाम दे दिया, के। और जब प्रेशर को हमने इंक्रीज किया, देखो प्रेशर को हमने यहां से बढ़ाकर यहां तक कर दिया, तो जो पदार्थ है उसका आयतन कम हुआ। फिर एक स्थिति ऐसी आती है कि निश्चित दाब के ऊपर आयतन में तेजी से कमी आती है, ठीक है। तो जो पदार्थ है उसकी अवस्था बदल जाएगी, पदार्थ की अवस्था क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। जैसे ये पदार्थ यहां पर कौन सी अवस्था में था, गैस अवस्था में, तो गैस अवस्था में था तो ये यहां पर कौन सी अवस्था में आ गया, अब द्रव अवस्था में आ गया। तो जब कोई पदार्थ गैस से किसमें कन्वर्ट होता है, द्रव में कन्वर्ट होता है, तो आयतन में तेजी से कमी आती है। प्रेशर को इंक्रीज करेंगे तो आयतन में क्या आएगी, तेजी से कमी आएगी। क्लियर? ये तो एक निश्चित ताप पर है। मैं यहां पर CO2 gas के लिए ले लूं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस के लिए, और देखिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस के लिए ये जो टेम्परेचर है वो है 13.1 डिग्री सेंटीग्रेड। ये मैंने पूरी की पूरी प्रोसेस नियत ताप पर दोहराई है। जो तो ग्राफ के एल एम एन की भांति प्राप्त होता है। जो पदार्थ है वो गैस अवस्था से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, द्रव अवस्था में कन्वर्ट हो जाएगा। ये जो रेखा है ना एल से लेकर एम तक, इसको हम द्रवीकरण रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं? द्रवीकरण रेखा। यदि हम थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ा दें, टेम्परेचर क्या कर दें, हम इंक्रीज कर दें, जैसे मान लीजिए कि मैंने 21 डिग्री सेंटीग्रेड यदि इसका हम टेम्परेचर कर दें, यहां से इसको हम के डैश कह दें, ये एल डैश एम डैश, तो देखिए यहां पर जो आयतन है ठीक वैसे ही, लेकिन यहां पर अब की बार जो प्रेशर है उसको द्रव में कन्वर्ट करने के लिए ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा। देखो ताप आपने बढ़ा दिया तो द्रव में कन्वर्ट करने के लिए ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ेगा, तापमान पहले से ही ज़्यादा है, ठीक है, 21 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर क्या होता है, प्रेशर आपको अधिक लगाना पड़ेगा जब उसको द्रव में कन्वर्ट, इतना प्रेशर पर कन्वर्ट हो रहा था फिर अब ज़्यादा लगाना पड़ रहा है। एक स्थिति ऐसी आ जाएगी, ऐसा हमें ग्राफ प्राप्त होता है ऐसा। तो इस स्थिति के ऊपर क्या होता है विद्यार्थियों, इसको मैं बिंदु को नाम दे दूं अक्स, और ये कार्बन डाइऑक्साइड के लिए 31.1 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इस ताप से कम ताप पर ही जो पदार्थ है वो गैस अवस्था में, गैस अवस्था से द्रव अवस्था में कन्वर्ट होगा। इसके इधर ये गैसीय अवस्था में ही है, इसके इधर क्या है, गैसीय अवस्था में। और देखो पदार्थ है वो द्रव अवस्था में कहां से कहां तक रहेगा, वो भी ध्यान दीजिए। इस बिंदु से इस रेखा के इधर इधर ये द्रव में रहेगा, इधर इधर क्या रहेगा, द्रव में। और इस रेखा से इस रेखा तक ये द्रवीकरण होगा, मतलब गैस है वो द्रव में रूपांतरित हो रहा होता है। ये दोनों की साम्य की स्थिति होती है। इससे अधिक ताप पर आप चाहे गैस का दाब कितना भी क्यों ना बढ़ा ले, दाब बढ़ाने से गैस है वो द्रव में कन्वर्ट नहीं होने वाली है। तो एक ऐसा ताप होता है, उस ताप के ऊपर, उस ताप से अधिक ताप हो गया तो पदार्थ है वो गैस अवस्था से द्रव अवस्था में कभी कन्वर्ट नहीं होता है। उस ताप को हम क्रांतिक ताप कहते हैं। उससे कम ताप रहता है तो ही पदार्थ है वो गैस अवस्था से द्रव अवस्था में रूपांतरित होगा। उस ताप को हम क्या कहते हैं, क्रांतिक ताप कहते हैं। क्लियर? और जल के लिए जो क्रांतिक तापमान होता है विद्यार्थियों वो 374.1 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और CO2 के लिए 31.1 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। क्लियर?
जैसे मैंने आपको यहां पर गैस और द्रव के बीच में एक रिलेशन बताया, ठीक वैसे ही सिमिलर टाइप के ग्राफ प्राप्त होंगे। यदि यहां पर हम क्या ले लें, यहां पर मैं ले लेता हूं द्रव। द्रव का जब प्रेशर हम इंक्रीज करेंगे तो जो द्रव है वो ठोस में कन्वर्ट हो जाएगा। ये CO2 के लिए तो नहीं है, टेम्परेचर में सब हटा रहा हूं। ग्राफ ऐसे ही प्राप्त होते हैं, ग्राफ इसी टाइप के ही प्राप्त होने वाले हैं। जब आप किसी द्रव का प्रेशर इंक्रीज करते हैं तो वो धीरे धीरे किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ठोस में कन्वर्ट हो जाता है। तो मुझे उम्मीद है आपको दाब आयतन जो सूचक आरेख है वो भी बेटर तरीके से समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पर, अब मैं यहाँ पर बात करूंगा दाब ताप सूचक आरेख। दाब ताप सूचक आरेख, दाब ताप सूचक आरेख। सूचक आरेख हमें बहुत सारी सूचनाएं देते हैं, इसलिए इनके नाम सूचक आरेख पड़े हैं। देखिए सूचक आरेख किस प्रकार का हमें मिलने वाला है, देख लीजिए। एक तरफ हम ले रहे हैं दाब, क्लियर, और दूसरी तरफ हम ले रहे हैं ताप। देखिए ऐसा ग्राफ प्राप्त होने वाला है। इधर पदार्थ है ठोस अवस्था में, इधर पदार्थ है गैस अवस्था में, और इधर पदार्थ है द्रव अवस्था में। देखिए ध्यान देंगे आप सारे, बोर्ड पर फोकस करें कि यदि हम दाब और ताप के बीच में ग्राफ खींचें तो क्या होगा। देखिए ध्यान दें, ये जैसे हमारे पास में कोई पदार्थ है ठोस अवस्था में, कौन सी अवस्था में है, ठोस अवस्था में है, और जब हम प्रेशर, प्रेशर को इंक्रीज करेंगे तो इसका ताप इंक्रीज हो जाएगा। ताप क्या होता जाएगा, इंक्रीज। देखो ये चीज़ें क्लियर कर लीजिए। प्रेशर को बढ़ाने से, लास्ट वीडियो में भी हमने बात की थी, संपीड़न में क्या होता है, ताप में वृद्धि होती है, और प्रसार में क्या होता है, ताप में कमी होती है।
क्लियर? तो यहां पर हम क्या कर रहे हैं, इसको आप समझें कि इस रेखा के इधर तो पदार्थ है ठोस अवस्था में और इस रेखा के इधर पदार्थ है गैसीय अवस्था में। तो इस टेम्परेचर से और इस प्रेशर के ऊपर पदार्थ का, इस प्रेशर के ऊपर थोड़ा सा भी तापमान बढ़ा देंगे ना तो वो गैस में कन्वर्ट हो जाएगा, थोड़ा सा तापमान कन्वर्ट कम कर देंगे तो वो ठोस अवस्था में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस रेखा को हम कहते हैं ऊर्ध्वपातन रेखा। इसे क्या कहा जाता है? ऊर्ध्वपातन रेखा कहा जाता है। ये कौन सी रेखा है? ऊर्ध्वपातन रेखा। ठीक है। और इस रेखा के, इस रेखा के एक तरफ तो है पदार्थ ठोस, एक तरफ है द्रव में। इसको हम कहते हैं द्रवीकरण रेखा। कौन सी रेखा है ये? द्रवीकरण रेखा। और इस रेखा के एक तरफ द्रव, एक तरफ गैस, इसको हम कहते हैं वाष्पीकरण रेखा। वाष्पीकरण रेखा इसको कहा जाता है। क्लियर? स्पष्ट हो जाना चाहिए। देखिए यहां पर कुछ चीजें क्लियर कर देता हूं मैं कि इस रेखा के ऊपर जो तापमान होता है वो क्वथनांक होता है, क्योंकि पदार्थ है वो द्रव से कौन सी अवस्था में कन्वर्ट हो रहा है? गैस अवस्था में। और पदार्थ जिस ताप के ऊपर द्रव से गैस अवस्था में कन्वर्ट होता है वह ताप ही क्या कहलाता है? क्वथनांक कहलाता है। तो ये तो जो इस रेखा के ऊपर जो भी तापमान होता है वो क्वथनांक होता है। तो यहां पर आप ध्यान दें, प्रेशर को इंक्रीज करने पर क्वथनांक बढ़ता जाता है। ये इस लाइन को ध्यान में रख लो। जल के लिए अलग है ग्राफ, जल के लिए ग्राफ अलग है और बाकी सभी पदार्थों के लिए सेम है। तो ताप बढ़ाने पर क्वथनांक इंक्रीज हो जाता है, तापमान बढ़ेगा, तापमान बढ़ेगा, सॉरी प्रेशर बढ़ेगा तो ताप बढ़ जाता है, मतलब ये क्वथनांक को बता रही है, क्वथनांक वाली रेखा है। तो प्रेशर को बढ़ाने पर क्वथनांक बढ़ जाता है और प्रेशर को बढ़ाने पर गलनांक भी बढ़ जाता है। तो दाब बढ़ाने पर गलनांक बढ़ जाता है, दाब बढ़ाने पर क्वथनांक भी बढ़ जाता है। घटाने पर घट जाएगा, बढ़ाने पर बढ़ जाएगा, सभी पदार्थों के लिए। जल के लिए अलग है, जल के लिए भी बात करेंगे, ठीक है। तो ये ग्राफ है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ये जो आप देख रहे हैं तीनों रेखाओं का जो प्रतिच्छेद बिंदु है, इसको हम कहते हैं त्रिक बिंदु। इसको क्या कहा जाता है? त्रिक बिंदु कहा जाता है, जहां पर पदार्थ की तीनों अवस्थाएं एक साथ में पाई जाती है, ठोस, द्रव और गैस। तीनों अवस्थाएं जब एक साथ में मौजूद होती है तो उस बिंदु को हम कहते हैं त्रिक बिंदु। और जल का त्रिक बिंदु दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छह केल्विन, मतलब जीरो पॉइंट जीरो एक डिग्री सेंटीग्रेड होता है। देखिए जल का त्रिक बिंदु ताप कितना होता है?
जल का त्रिक बिंदु ताप थीटा टी आर ये होता है दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छः केल्विन, या हम कह सकते हैं जीरो पॉइंट जीरो एक डिग्री सेंटीग्रेड। क्लियर? देखिए एक यहां पर समझें, हीलियम का कोई त्रिक बिंदु नहीं होता, कोई त्रिक बिंदु नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि हीलियम कभी भी ठोस अवस्था में नहीं पाई जाती। एकमात्र ऐसा पदार्थ जो किसी भी ताप और दाब के ऊपर ठोस अवस्था में कन्वर्ट नहीं हो सकता, द्रव अवस्था में बदल जाएगी लेकिन इसकी ठोस अवस्था होती ही नहीं है। चाहे आप प्रेशर और, और जो टेम्परेचर है उसमें कितना भी बदलाव क्यों ना कर दें। क्लियर? तो जो हीलियम गैस है इसका कोई त्रिक बिंदु नहीं होता, बाकी सभी गैसों का त्रिक बिंदु होता है और अद्वितीय होता है, फिक्स है वो भी, टेम्परेचर और प्रेशर फिक्स होता है और अद्वितीय होता है, तभी तो हमने क्या कहा है, अद्वितीय कहा है। क्लियर? अब मैं यहां पर बात करूंगा, यदि हम दाब ताप जो वक्र है, सूचक आरेख है, वो यदि जल के लिए खींचें, जल के लिए तैयार करें तो कैसा ग्राफ आएगा। ग्राफ देखें, ग्राफ में थोड़ा बदलाव आ जाएगा जल के लिए, ये ग्राफ इस टाइप का आएगा ऐसा। ये जो द्रवीकरण रेखा है वो इधर होगी। अब यहां पर ध्यान दें कि प्रेशर को इंक्रीज करेंगे, प्रेशर यहां था, प्रेशर यहां से यदि हम यहां कर दें, बढ़ा दें, तो जो गल, ये वाली जो रेखा है वो किसको बता रही है, गलनांक को। इस पर जो भी तापमान होगा वो किसको बताएगा, गलनांक को। और इस पर जो भी तापमान होगा वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, क्वथनांक को। तो देखो जल का भी क्वथनांक क्या होता है, प्रेशर के साथ में इंक्रीज हो जाता है। तो और पदार्थों की भांति है क्वथनांक, तो प्रेशर बढ़ेगा तो क्वथनांक इंक्रीज हो जाएगा, प्रेशर डिक्रीज होगा तो क्वथनांक भी डिक्रीज हो जाएगा। लेकिन गलनांक पर देखो इफेक्ट क्या पड़ रहा है, प्रेशर को बढ़ा रहे हैं तो गलनांक घट रहा है, गलनांक क्या हो रहा है, घट रहा है। इसको दिमाग में फिट बिठा लें कि जल के लिए प्रेशर इंक्रीज करने पर उसका गलनांक डिक्रीज हो जाता है। गलनांक क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, घट जाता है। क्लियर? देखिए विद्यार्थियों, यदि आपको समझ में आ गया है तो मैं कुछ एग्जाम्पल इससे जुड़े हुए आपके सामने रख देता हूं। जैसे हम बात करें पहाड़ों पर खाना पकाना मुश्किल होता है। पहाड़ों पर हम बना रहे हैं, पहाड़ों पर दाल, क्या बना रहे हैं? दाल बना लेते हैं, खीर बना लेते हैं। पहाड़ों पर क्या हो जाता है? प्रेशर है वो डिक्रीज हो जाता है। प्रेशर क्या हो जाएगा? डिक्रीज। तो क्वथनांक है वो क्या हो जाएगा? डिक्रीज हो जाएगा। वैसे हम आपको बता दें कि जल का क्वथनांक कितना होता है? जल का क्वथनांक होता है 100 डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन ये क्या हो गया, जैसे क्वथनांक डिक्रीज हो गया और जैसे मान लीजिए कि 80 डिग्री सेंटीग्रेड ही हो गया, क्योंकि पहाड़ पर प्रेशर डिक्रीज तो क्वथनांक भी डिक्रीज। अब जब हम दाल बना रहे हैं तो पानी में ही बनाएंगे, किसमें बनाएंगे? पानी में। तो ये दाल के दाने हैं, ये पानी है, क्लियर। तो जब प्रेशर इंक्रीज सॉरी डिक्रीज हो जाता है तो ये जो जल है वो 80 डिग्री सेंटीग्रेड तक भाप में कन्वर्ट हो जाएगा, इससे ज़्यादा इसका टेम्परेचर नहीं हो सकता। तो दाल को मिलने वाला जो मैक्सिमम टेम्परेचर है वो कितना है? 80 डिग्री सेंटीग्रेड। तो पहाड़ों पर दाल देरी से पकती है, पहाड़ों पर दाल देरी से पकती है क्योंकि प्रेशर घटने से क्वथनांक घट जाता है, इसलिए दाल देरी से पकेगी। फिर मैं बात करता हूं प्रेशर कुकर में जल्दी पकाने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? प्रेशर कुकर का प्रयोग करते हैं। प्रेशर कुकर क्या है, देखिए ध्यान देना, इसको हमने पैक कर दिया, यहां से क्या कर दिया? पैक। पैक कर दिया तो इसका जो प्रेशर है वो क्या हो जाएगा? इंक्रीज। प्रेशर इंक्रीज होगा तो क्वथनांक भी क्या होगा? क्वथनांक भी इंक्रीज हो जाएगा। दाब बढ़ने पर क्वथनांक भी क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। क्वथनांक बढ़ गया, इसका मतलब है अब की बार जो पानी है वो भाप में लग जैसे 110 डिग्री पर कन्वर्ट हो रहा है, तो दाल को मिलने वाला जो टेम्परेचर है वो कितना हो गया है? 110 डिग्री हो गया। तो दाल जल्दी से पकती है। प्रेशर इंक्रीज हो जाता है तो क्वथनांक बढ़ता है, जिसकी वजह से दाल को मिलने वाला जो ताप है वो बढ़ जाता है, तत्पश्चात जल्दी पकती है। तो प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है, पहाड़ों पर देरी से पकता है, क्योंकि पहाड़ों पर प्रेशर घटने से क्वथनांक घट जाता है, जबकि प्रेशर कुकर में प्रेशर बढ़ने से क्वथनांक बढ़ जाता है। मैं एक और चर्चा यहां पर करता हूं, पुनर्हिमायन। पुनर्हिमायन क्या चीज है? पुनर्हिमायन, जैसे हमारे पास में एक बर्फ का टुकड़ा है, इस तरीके से मैं एक बर्फ की यहां पर सिल्ली ले रहा हूं, बर्फ का एक टुकड़ा हम लेकर चल रहे हैं, इसको हमने दो दृढ़ आधारों पर इस तरीके से रख देते हैं। इस तरीके से हमने इसको रख दिया है। क्लियर? ये बर्फ की सिल्ली है। ओके, अब मैं क्या करता हूं, एक तार लेता हूं यहां से और उस तार से एक द्रव्यमान लटका देता हूं। क्या लटका दिया हमने? द्रव्यमान। इसके इस तरफ भी क्या लटका दिया हमने? एक द्रव्यमान लटका दिया है। क्लियर? तार से दोनों सिरों पर द्रव्यमान बांधकर इस पर लटका देंगे। तो देखो, अब ध्यान देना, इस चीज को समझें कि ये जो तार है वो धीरे धीरे इसमें से होता हुआ नीचे निकल जाएगा। जो बर्फ है वो वहीं की वहीं रहेगी, बर्फ की जो सिल्ली है वो वहीं की वहीं रहेगी। तार इसमें से प्रेशर की वजह से धीरे धीरे नीचे आ जाएगा। कई बार हमें लगता है कि भाई बर्फ को ये चीरती हुई जब नीचे आएगी तो बर्फ के दो टुकड़े हो जाएंगे, ये गिर जानी चाहिए, बट ऐसा नहीं होता। क्यों नहीं होता वो भी समझ लो, क्योंकि यहां पर दाब बढ़ रहा है, प्रेशर क्या हो रहा है, इंक्रीज, और जब प्रेशर इंक्रीज होता है तो गलनांक डिक्रीज हो जाएगा। देखो यहां पर देखो, प्रेशर जब इंक्रीज होगा तो गलनांक क्या होगा, डिक्रीज, और गलनांक डिक्रीज हो गया तो पिघल जाएगी। ये क्या होगी, पिघल जाएगी। तो यहां से पिघलेगी तो वो जल में कन्वर्ट होगी, ये थोड़ा सा नीचे बैठ जाएगा, जल बनेगा, थोड़ा सा नीचे बैठे, ऊपर वापस क्या है, जो जल है उसके ऊपर से प्रेशर हटेगा, प्रेशर हटते ही वापस वो बर्फ में कन्वर्ट हो जाएगा। तो धीरे धीरे प्रेशर की वजह से जो जल है वो पिघलता है, उसके ऊपर वाले जल पर प्रेशर हटते ही वापस वो बर्फ में कन्वर्ट होता जाता है। ये धीरे धीरे नीचे आर पार चली जाएगी, वापस बर्फ की सिल्ली जहां है वहीं मौजूद रहेगी। तो ये आर पार क्यों चली जाती है, क्योंकि प्रेशर पड़ेगा तार का, जिससे दाब बढ़ने पर गलनांक क्या हो जाता है, जल का घट जाता है। ये ग्राफ किसके लिए है, जल के लिए ही है सिर्फ, ठीक है। अदर पदार्थों के लिए मैंने अलग से बताया है, जल के लिए अलग से बताया है। तो विद्यार्थियों ये आज ये रहा आज की इस वीडियो का कॉन्सेप्ट। और अब हम यहाँ पर कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस ले लेते हैं, उन्हें समझ लेते हैं। कुछ क्वेश्चंस अब हम यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन देखेंगे कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर स्थित पाँच ग्राम बर्फ को सौ डिग्री सेंटीग्रेड की भाप में परिवर्तित करने के लिए आवश्यक ऊष्मा। बर्फ का द्रव्यमान हमें पाँच ग्राम दे रखा है। तो देखिए ये क्या होगा, हमें बर्फ दे रखी है, बर्फ का जो टेम्परेचर है वो है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। हम यहाँ पर गुप्त ऊष्मा के बराबर ऊष्मा देंगे तो ये जल में कन्वर्ट हो जाएगा। ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के जल में, फिर यहाँ से उसको ऊष्मा देंगे तो ये हमें मिल जाएगा जल, और कितने डिग्री सेंटीग्रेड वाला जल मिलेगा, 100 डिग्री सेंटीग्रेड वाला। फिर इसको हम गुप्त ऊष्मा के बराबर ऊष्मा देंगे तो ये भाप में कन्वर्ट हो जाएगा। क्लियर? यहां से दी जाने वाली ऊष्मा Q1, यहां से Q2 और यहां पर Q3। चलिए दी गई कुल ऊष्मा क्या हो जाएगी, Q1 plus Q2 plus Q3। Q1 का मान कितना है, गुप्त ऊष्मा, गलन की गुप्त ऊष्मा कितनी है, M इंटू एल एफ, फिर प्लस में यही द्रव्यमान तो उतना ही रहेगा, C सौ माइनस जीरो, फिर प्लस में एम एल वी, ये इनके मान है। एम का मान कितना, 5, गलन की गुप्त ऊष्मा 80, प्लस एम का मान फिर से 5, सी का मान 1, सी का मान कितना है 1, कैलोरी में हम ऊष्मा फाइंड आउट कर रहे हैं, इंटू सौ आई गया, फिर प्लस में 5 इंटू पाँच सौ चालीस, देन यहां से कितना मिल जाएगा 400 प्लस 500, 5 से इसको गुणा करेंगे तो 20 हो गया, ये आ गया हमारे पास में। तो इनको हम ऐड करेंगे तो 3600 कैलोरी मिल जाएगा। क्लियर, स्पष्ट हो जाना चाहिए। ऐसे ही आपको क्वेश्चन सोल्व करने हैं कि हमें जो मैटर है वो कौन सी अवस्था से कौन सी अवस्था में जा रहा है, उसके अकॉर्डिंग भाई कितनी ऊष्मा देनी पड़ेगी, मिक्सर का तापमान कितना हो जाएगा, इन फॉर्मूलों को समझते हुए अप्लाई करना है आपको। देखो अगला क्वेश्चन देखें कि समान पदार्थ से बने तीन पिंड जिनके द्रव्यमान एम, एम तथा थ्री एम है, ताप उनके हैं 40 डिग्री, 50 डिग्री, 60 डिग्री, तीनों को मिला दिया जाए तो जो मिश्रण है उसका तापमान क्या होगा, अंतिम टेम्परेचर क्या होगा। तो देखिए मिश्रण के टेम्परेचर के लिए हमने आपको एक फॉर्मूला बताया है, थीटा मिक्सर। थीटा मिक्सर बराबर था हमारे पास में M one C one theta one plus M two C two theta two plus M three C three theta three upon M one C one plus M two C two plus M three C three. Then theta mixer क्या प्राप्त हो रहा है, एम वन का मान है एम, थीटा का मान हमारे पास में है 40 डिग्री, फिर प्लस में एम टू का मान है एम, थीटा का मान हमारे पास में 50, फिर एम थ्री का मान है थ्री एम और थीटा का मान हमारे पास में है 60 डिग्री, और इन सब की जो विशिष्ट ऊष्मा है वो हमारे पास में है सी बट्टे में M plus M plus three M और इनकी विशिष्ट ऊष्मा सी। सी से सी क्या हो गया, कैंसिल हो गया। देखो ये 40, 50 और 60 इनको जोड़ेंगे तो हमारे को मिल जाएगा 150 एम, और यहां से मिल गया हमारे को पांच एम। एम से एम कैंसिल हो गया, पांच का भाग लगाएंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, तीस डिग्री। चलिए यहाँ कहीं ना कहीं कैलकुलेशन में गड़बड़ हुई है, एक बार इनको देख लेते हैं। यहाँ पर थ्री एम आएगा तो एक सौ अस्सी हो जाएगा, एक सौ अस्सी और नब्बे कितना हो जाएगा, दो सौ सत्तर। दो सौ सत्तर ऐड करेंगे क्योंकि इन तीनों का जो ताप है इनके बीच में ही रहेगा, कम से और चालीस और साठ के बीच में रहेगा, तो यह आ गया चौवन डिग्री सेंटीग्रेड, पहले कम आ गया था। अगला क्वेश्चन देखें, सौ डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर स्थित एक ग्राम भाप जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर स्थित बर्फ की कितनी मात्रा पिघलाएगी। कि इसमें ये जो सौ डिग्री सेंटीग्रेड वाली एक ग्राम भाप है इसके अंदर कितनी ऊर्जा है कि वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर स्थित बर्फ की कितनी मात्रा, कितने ग्राम मात्रा उसको पिघला देगी। चलिए इस क्वेश्चन को भी आपको समझना है। जैसे हम कंसीडर कर लें स्मॉल एम द्रव्यमान पिघला देगा, पिघलाने का मतलब हो गया कि उसको गुप्त ऊष्मा मिल रही है, स्मॉल एम द्रव्यमान बर्फ क्या पिघल जाएगा, माना बर्फ का स्मॉल एम द्रव्यमान पिघल जाएगा। कितना द्रव्यमान पिघल जाएगा, स्मॉल एम द्रव्यमान पिघल जाएगा। क्लियर, स्मॉल एम द्रव्यमान पिघल जाएगा तो ली गई ऊष्मा, ली गई ऊष्मा कितनी आ गई है, एम इंटू अस्सी, एम इंटू अस्सी कैलोरी में आ गई है। अब दी गई ऊष्मा, दी गई ऊष्मा बराबर होती है ली गई ऊष्मा के, तो ली गई ऊष्मा पहले लिख दे, लिख देता हूं मैं एम इंटू अस्सी, ठीक है। अब दी गई ऊष्मा कितनी है, दे कौन रहा है, भाप दे रही है। क्लियर। तो पहले ये जो भाप है वो जल में कन्वर्ट होगी, तो m इंटू एल के बराबर ऊर्जा का उत्सर्जन होगा, एक इंटू पांच सौ चालीस। तो ये किस में कन्वर्ट हो गई है, अब अवस्था परिवर्तन में, भाप से ये किस में परिवर्तित हुई है, जल में, तो इतनी ऊर्जा देगी, ठीक है। फिर प्लस में क्या है, ये जो 100 डिग्री सेंटीग्रेड वाला, ये 100 डिग्री सेंटीग्रेड वाला जल बन गया है। अब ये 100 डिग्री सेंटीग्रेड वाला जो जल है वो किस में कन्वर्ट होगा, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाले जल में, 100 से किसमें, जीरो में। तो एम, एम का मान कितना, एक, एम सी डेल्टा थीटा ये लगेगा इसमें फॉर्मूला। तो एम का मान एक, सी का मान जल के लिए एक, और ये आ गया 100। क्लियर। फिर बात करते हैं, देखिए कैलोरी प्रति ग्राम में हमने किसकी वैल्यू रखी है, इसकी रखी है। क्लियर। अब है ये जो जल है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाला, वो बर्फ को पिघलाएगा, अवस्था परिवर्तन में ऊर्जा खर्च करनी पड़ेगी। क्लियर। तो उसके द्वारा दी जाने वाली जो ऊष्मा है वो अब हमारे को मिल जाएगी यहां पर। देखिए यही ऊष्मा किसको देगा, इसको देने वाला है। तो 80 एम बराबर कितना आ गया है हमारे पास में, 540 प्लस 100 कितना हो गया, 640। तो 640 एम बराबर कितना आ गया, 640 बट्टे में 80, 8 ग्राम आ जाएगा। तो 8 ग्राम बर्फ को पिघला देगा। क्लियर, स्पष्ट हो जाना चाहिए। अंतिम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर स्थित 100 ग्राम बर्फ को 22,320 कैलोरी ऊष्मा प्रदान की जाती है। यदि बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा 80 और वाष्पन की गुप्त ऊष्मा 540, तब जल की अंतिम शेष मात्रा कि हमारे पास में बर्फ है और उस बर्फ को हम दे रहे हैं 22,320 कैलोरी ऊर्जा। अब कितनी मात्रा जल की शेष रह जाती है और भाप में कितने, बाकी की भाप में कन्वर्ट हो जाएगी, कुछ 100 ग्राम में से कुछ मात्रा क्या रह जाएगी, जल में रह जाएगी। इसको समझें आप। हमारे पास में है बर्फ, क्या है, बर्फ है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर इसको ले जाएंगे पहले, तो ये 0 डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ है। इसको हम गुप्त ऊष्मा के बराबर ऊष्मा देंगे Q1, तो ये क्या हो जाएगा, 100 ग्राम जल में कन्वर्ट हो जाएगा, 0 डिग्री सेंटीग्रेड वाले जल में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हम इसको फिर से ऊष्मा देंगे, फिर से ऊष्मा देंगे तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, जल में ही कन्वर्ट होगा, और ये अब की बार 100 डिग्री सेंटीग्रेड वाले जल में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसका फिर से ऊष्मा देंगे तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, भाप में, लेकिन टोटली भाप में कन्वर्ट नहीं होने वाली है। तो यहाँ पर जो ऊष्मा देंगे ना, ये हम देखिए ध्यान देना आप, कुछ हिस्सा 100 ग्राम जल है, कुछ हिस्सा इसका किस में कन्वर्ट हो जाता है, भाप में कन्वर्ट हो जाता है, शेष हिस्सा क्या रहेगा, जल में ही पड़ा रहेगा। तो हम यहां पर कंसीडर कर लेते हैं कि भाई एम थ्री जो द्रव्यमान है ना, वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, भाप में। तो एम थ्री का मान जब आ जाएगा हमारे पास में तो 100 में से घटा देंगे, किस में से घटा देंगे, 100 में से घटा देंगे।
चलिए, तो यहाँ से दी गई ऊष्मा Q बराबर है Q1 plus Q2 plus Q3। Q का मान कितना है? Q का मान हमारे पास में उधर से देखिए बाईस हजार तीन सौ बीस कैलोरी। Q1 का मान 100 ग्राम, M इंटू एल कितना है 80, फिर प्लस में Q2 यहाँ से यहाँ तक M का मान 100, C का मान 1 और डेल्टा T का मान 100 माइनस जीरो तो 100 ही हो गया। फिर प्लस में M3 मात्रा किसमें कन्वर्ट हो गई है, भाप में कन्वर्ट हो गई, तो M इंटू पाँच सौ चालीस, M इंटू पाँच सौ चालीस। देन यहाँ से कितना आ जाएगा बाईस तीन सौ बीस बराबर आठ हजार प्लस दस हजार प्लस पाँच सौ चालीस एम थ्री। यहाँ से अट्ठारह हजार इसमें से घटा देंगे तो चार हजार तीन सौ बीस बच गया और 540 का हम भाग लगा देंगे तो ये आ गया एम थ्री। तो यहाँ से नौ का भाग इसमें छः बार में और नौ का भाग चार, छत्तीस, चार, सात, आठ, ये इसमें चला गया आठ बार में। तो एम थ्री बराबर आ गया आठ ग्राम। आठ ग्राम किसमें कन्वर्ट हो रही है, भाप में कन्वर्ट हो रही है। शेष जल कितना रह गया, शेष जल रह गया बानवे ग्राम। कितने ग्राम जल की मात्रा शेष रह जाती है, बानवे ग्राम। कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर रहेगी, सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर रहेगी, क्योंकि सारे के सारे जल का टेम्परेचर कितना होगा, सौ डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। तो विद्यार्थियों ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने जो कैलोरीमिति का सिद्धांत है उसको ज़्यादा फोकस किया, साथ में गुप्त ऊष्मा के बारे में भी समझा, कुछ ग्राफ भी देखे, उसमें हमने Ushmiy graph, साथ में दाब आयतन और ताप दाब ग्राफ को भी देखा। इससे बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें हमने समझी, क्लियर की। आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट जो वीडियो होने वाला है वो ऊष्मा संचरण से रिलेटेड होगा, ऊष्मा स्थानांतरण से संबंधित होगा, जिसमें हम चालन के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। हम देखेंगे ऊष्मा चालकता का नियम क्या है और उन पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को अगले वीडियो में लेकर आएंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।